हाई अब्रीवन वेल्कम बेक टूमा यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं हमारा चैनल पेपर है कर आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो बीएसी सेकंड यर वालों के लिए जो लोजी का फस्ट पेपर है इंपोटेंट है आपके सौट आंसर तो सौट आंसर में अ सैक्लोगिलास आस पर टिपड़ी ली दिए मुझे एक कोमल होता है बहुत ही छोटे आकार परारी होता है और नाकर बालों में रहता है लंबाई इसकी पंद्रा सैंटिमीटर तक होती है और जीवित परारी में reflective का करकि आयोडीन जैसी गंद आती है ठीक है सेकलो ग्लास जो है फिर से इसके रिपीट कर लेते हैं कि यह जो बालू होती है यानि बलूई मिट्टी में बिल बनाकर रहने की इसकी प्रवर्ती होती है अगर इसकी लंबाई की बात करें तो आराउंड 15 सेंटीमीटर तक होती है औ को हम समझ लेते हैं देखिए यह सेकलो ग्लास है देखा होगा आपने इस तरह की सद्रेशना इस तरह के प्रॉबसिस होता है यह इसका अपर और अपर साइड में आपका प्रोवोसिस है ठीक है और सबसे लास्ट का जो है आपका यह वैक साइड है यह लास्ट है आपका इस यहां पर एनस होता है अगर हम प्रोवोसिस और एनस को छोड़ करके और और दूसरे इरियाज को देखते हैं तो यहां पर देखिए जो इसमें पाई जाती है सेम एज Judy होता है और कॉलर के नीचे का जो ये आपको ऐह साउपल टाइप की साइब इन्में सबसे घ्ले जो शानरुपना होती है वह बंपाई त्रंग होती है यöh Walk on क्ले की सबस्ते के लिए घ्ल्ट होती है यह इस टाक माउथ्र ब्रांच adults रीजन को स्टेविल्टी प्रदान करती हैं अब देखिए यहां पर मुड़ी हुई संरचना इस तरीकी से आपको गोल गोल इस्टक्टर यह एक सरपिलाकरती की देखने को मिलती है इनको जैनिटियल रीजन आफ ट्रंक कहा जाता है और जो बीच में होता है एनस से पहले यह से इसकी सेंटीमीटर अरांड़्स समय होती है बालु में रहता है बालु में बिल बनाकर रहने की इस अपनी आदत होती है तो सेकलो गिलासस जो है यह आकार में जादा बड़ा नहीं होता है जादा सरीर इसका क्यूटिकल या किसी और आबरर से धका नहीं रहता है बहुत ही सोफ्ट होता है कोमल पराड़ी होता है इसलिए यह किसी जादा मजबूत जमीन में नहीं रह सकता है यह वालू में ही अपन धड़ में बटा रहता है सुन्द संक्वाकार होती है कॉलर का पस्च किनारा धड़ के अगले भाग पर अपर कुलम की भाती लटका रहता यानि जो इसके शरीर का पिछला किनारा है वो धड़ पर अगले धड़ का जो अगला भाग है उस पर अपर कुलम की भाती हैंग रहता और धर तीन भागों में बटा होता है देखे कौन कौन से तीन भाग होते हैं एक तो किलोम छेतर होता यानि ब्रांचियल रीजन जिसको कहते हैं दूसरा होता है जनसेख छेतर जिसको जैनिशल रीजन कहते हैं तीसरा होता है उदर छेतर जिसको एब्डोमिनल रीजन कहते हैं तो इसका धड़ जो होता है ट्रंक यानि तीन भागों में बटा रहता है एक ब्रांचियल रीजन दूसरा जैन्चियल रीजन और तीसरा एब्डोमिनल रीजन तो इन अलग अलग भागों में बटे हुए इस सेकलो गिलासस के सरीर की बरनावत ही कुछ अन्य प्राणियों से अलग होती है इसके सरीर की जो वाह सतय होती है सरीर की वाह सतय पच्छमावी होती है ठीक है यानि इसका जो वाहरी सरीर होता है यानि एक्स्टरनल वर्डी जो होती है वो पच्छमावी होती है और सरीर का जो पच्छ भाग होता है डीले चक्रों में कुंडलित होता है यान जन्तु जो होते हैं यानि सिंगूलर एक एक लिंगी जन्तु यह होते हैं ठीक हैं और इनमें डवलमेंट जो होता है वो प्रतियच्छ तरीके से पाया जाता है तो इस तरीके से सैकलो गिलास जो है यह इस तली जन्तु है इस तली जन्तु वह भी ज्यादा हाट जगह में नह ये बलूई में टी में अपना बिल बना करके रहने की इसकी प्रवर्ती होती है देखने को इसका सरीर होता है तो ये सरफिल यानि बीच में मुड़ा हुआ कुंडले ताकार का इसमें संरचनाएं पाई जाती हैं लगातर हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत थेंक्यू आगे हम किसी नई वीडियो में फिर उपस्तित होते हैं तब तक देखते रही है हमारे चैनल पेपर हैकर को